हाई गाईस, स्वागत है आपका एक नए एपिसोड में डिजिटल न्यूस के, यहाँ पर हम लोग डिजिटल टूल्स की न्यूस के बारे में बात करते हैं, मेरा नाम है क्रिपेश आडवानी, बिना किसी डिले के हम लोग स्टार्ट करते हैं सो जो इस हबते की सबसे पहली न्यूस आ रही है, वो आ रही है, पेपाल की तरफ से पेपाल ने आपर अपना बिजनस को बंद कर दिया है इंडिया में, यहाँ पेपाल के दो बिजनस चलते हैं इंडिया में, एक है इंटरनाशनल ट्रांजेक्शन को लेकर के जो रेमिट करत कर दिया है क्योंकि competition काफी ज़्यादा बढ़ गया इंडिया में और UPI आने के बाद में तो और ज़्यादा competition हो गया UPI payments है Amazon पे Google पे phone पे फिर cards है फिर online payment की बात करो तो razor पे है तो काफी ज़्यादा competition बढ़ गया था इस segment में इसी लिए PayPal ने यहां पर बंद कर दिया लेकिन जो दूसरा segment है जहां पे PayPal डॉमिनेट करता है वो इंटरनाशनल ट्रांजेक्शन को ले करके तो अगर आप तो फ्रीलांसर हो तो PayPal तो आपने डेफिनेटली यूस किया ही होगा ब्लॉगर हो तो भी क्या होगा PayPal महाँ पर अभी भी डॉमिनेट कर रहा है इंपक्ट PayPal का revenue भी काफी ग्रो किया था around quarter 4 में इसने dollar 277 billion का यहां पर revenue पोस्ट किया है तो it's a huge amount and क्योंकि covid हुआ था तो उसकी वज़े से यहां पर इसको और boost मिल गया है सो यहां पर inward outward remittance में आपको कोई फार्क नहीं पड़ेगा सिफ जो payment gateway था उसको यहां पर बंद कर दिया गया domestic payments, domestic transaction के लिए अगर आप लोग कोई money आपकी भाहर से आ रही थी PayPal के थूँ तो वो अभी भी आएगी उसमें आपको कोई problem नहीं आने वाली है अगली update यहां पर आ रही है PayPal के competitor की तरफ से जो की payoneer है मुझे personally payoneer जादा पसंद है उसके transaction charges भी कम है लेकिन बहुत सारी websites अभी भी payoneer को support नहीं करती है इसलिए मैं PayPal का तो use करता ही हूँ तो payoneer ने आपे कहा है कि अब वो यहां पर publicly अपने stock list करेंगे अब last week हमने बात क कि मैंने recently password managers को cover किया था in-depth अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको i button के उपर मिल जाएगा उसमें एक था not pass भी तो यहां पे not pass में काफी अच्छी winter sale आई है जहां पर आपको 2 साल का subscription around 36 dollars में मिल रहा है आपको इसका link नीचे मिल जाएगा और मेरे link में एक महिन्य का extra off भी है तो definitely काफी अच्छी डील है जहां पर दूसरे password managers सिफ एक साल का दे रहे है यह उसी price point पर 2 साल का आपको दे रहे है इनकी winter sale में ऐसे ही sale इनकी black friday के टाइम पर भी आई थी अब यह winter sale पर आ रहा है तो अच्छी डील है अगर आप लोग चाहते हो not pass को लेना तो ले सकते हो 30 days की money back guarantee में मिल जाएगी you can try और क्या मेरा experience रहा वो आपको मेरे best password manager वाले वीडियो में मिल जाएगा अगली update यहाँ पर आ रहे है airtel users की data leak को लेकर के around 26 lakh airtel users जो की jammu and kashmir से हैं उनके data यहाँ पर leak हो गए airtel का हाला की यह कहना है कि उनकी तरफ से यहाँ पर data breach नहीं हुआ है and data breach तो हुआ है लेकिन airtel अभी इसे accept नहीं कर रहा है हो सकता है कहीं किसी दूसरी source से हुआ हो लेकिन 26 lakh users की data यहाँ पर leak हुए अगली update यहाँ पर आ रही है 1Password के तरफ से 1Password वही password manager है जिसको मैंने सबसे ज्यादा recommend किया है अपने password manager वाली वीडियो में तो यहाँ पर इनकी team में एक नया बंदा आ गया है अक्षय भारगवा करके and he is going to be the chief product officer of 1Password तो यह लोग अपनी team में काफी जादा लोगों को appoint करते जा रहे है in fact पिछले कुछ time में यहाँ पर इन्होंने 180 से लेकर के 400 तक अपनी employee strength को बढ़ा दिया है and 75,000 के इनके पास enterprise customers है तो 1Password की growth अभी काफी अच्छी हो रही है और जो अक्षय भारगवा है वो former Malwarebytes और Oracle के chief executive रह चुके है तो अच्छी बात है 1Password यहां पर अपनी team को अच्छा कर रहा है हमें अच्छा product रेखने को मिलेगा so that's good फिर next update यहां पर bitwarden की तरफ से भी आ रहे है bitwarden भी अपने आपको पीछे यहां पर क्यों छोड़े तो यहां पर इन्होंने एक नया security and compliance program का blog बताया है जहां पर इन्होंने कुछ नई security details बताई है SOC type 2 के certifications बताई है basically यह certifications बताते हैं कि जो internal programming structure है सब ठीक टाक से हो रहा है कि नहीं हो रहा है फिर इन्होंने white paper भी release कर दिया है कि कैसे उनके world protection काम करता है सब कुछ अच्छ से हैं पर openly इन्होंने बता दिया है अगली update आ रही है यहां पर European Union के एक law से related यहां पर European Union ने एक law बीच में पास करने का चल रहा है इन लोगों का कि जो end-to-end encryption होते हैं उसकी keys government के पास होनी चाहिए ताकि अगर कुछ criminal activities हो तो government उसको decrypt करके देख सके ऐसा ही कुछ हो लोग यहां पर law बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो इसके लिए proton mail, Trisaudit, Threema और एक दो और companies है जिन्होंने उनको यहां पर suggest किया है कि ऐसा नहीं हो सकता और ऐसा करना भी नहीं चाहिए and in my opinion यह चीज नहीं होनी चाहिए कि अगर end-to-end encryption है तो end-to-end encryption ही होना चाहिए ऐसा तो फिर गलत हो जाएगा फिर तो चाहिना वाला सीन बन जाएगा सब कुछ government के पास control रहेगा तो अगर end-to-end है तो end-to-end ही होना चाहिए उसको कोई भी decrypt नहीं कर पाना चाहिए बिना हमारे master password के it's a big thing for us security privacy matter करती है आप लोगों कि क्या opinion इस matter में क्या government के पास पावर होनी चाहिए कि वो किसी भी चीज को decrypt करके देख सके चाहिए इंडिया में चाहिए उस में चाहिए यूरोप में do let me know in the comment section below अगली update यहाँ पर आ रहे है wordpress की तरफ से wordpress ने यहाँ पर अ किसी के around रहेगा देखते हैं आगे लोग और कौन कौन से topic introduce करते हैं अगली update यहाँ पर आ रही है clubhouse को लेकर कि clubhouse जैसे कि मैंने last week बताया था कि clubhouse की वज़े से जो dot club domains है उसमें काफी spike आया है and clubhouse काफी सारे यहाँ पर investors में last week यहाँ पर invest किया है dot club domains में सिफ लास्ट वीक में भी community form में अगर कुछ community आगे चलके बनाई कुछ forum वगरे बनाए तो उसके लिए यह वाला domain अच्छा रहेगा तो आप लोग भी लेकर रख सकते हो around इसकी at present cost name cheap के ऊपर 240 रुपीज की पढ़ रही है तो आप लोग अगर interested हो तो ले सकते हो link आपको नीचे मिल जाएगा अगली update यहाँ पर आ रही है Verizon की तरफ से Verizon ने आप एक chatbot बनाया है domain names को select करने ले कि chatbot है वहाँ पर आप लोग domain name से related questions जालोगे क्या आपको किस टाइप का domain name चाहिए क्या आपके word limit रहेगी मतलब किस category में चाहिए और यहाँ पर वो chatbot आपको यहाँ पर domain name suggest करेगा अब ख technology back end की तो कभी कोई company reveal नहीं करती है लेकिन मतलब chatbot तो कोई भी बना सकता है यहाँ पर तो देखते हैं कैसे chatbot इनका काम करता है और कब तक यह market में आता है वैसे अच्छा आइडिया है यहाँ पर आप लोग अपने keywords दाल दो कितनी range में चीए आपको कौन-कौन से extensions चीए chatbot में थोड़ा अच्छी तरीके से पता चल जाएगा वैसे ऐसे बहुत सारे टूल से लेकिन chatbot के फॉर्म में मैं ऐसा कोई टूल नहीं देखा अभी तक अगली अपडेट आपर रही है Mozilla VPN के तरफ से Mozilla जिसने अभी अपना recently VPN launch किया था and it was in collaboration with Mulvan VPN I think and इन्हों नहें आपर य अच्छी बात है लेकिन इंडिया में तो फिलाल भी आपर कोई आने नहीं वाला है और इसकी प्राइजिंग भी अच्छी नहीं थी मिन्स फाइव डॉलर्स पर मन्त अगली अपडेट है यह बॉक्स क्लाउड स्टोरेज की तरफ से मैंने क्लाउड स्टोरेज पर काफी बा को डॉलर 55 मिलियन में खरीद लिया है अब अपने प्रोग्राम में नेटिवली इसिगनेचर लाने वाले हैं अगेन यह फीचर बिजनस के लिए काफी इंपोर्टन हो जाएगा और इसिगनेचर आदा फ्यूचर आइधिंग डूलेट मिनों कि आपको क्या लगता है इसिग इतना इज़े हो जाएगा पेपर सकाइन करना स्टाम डूटी अगरे करना तो डिजिटलाइजेशन यहां पर इनोवेशन के जो स्कोप है वो बहुत जादा है जो आप सोच सकते हो वह यहां पर लोग कर भी सकते हो अगली अप्रेट आरी है यहां पर वर्ट्प्रेस 5.7 ब आपको जो गूगल की जो स्पीड स्कोर होता था उसमें प्रॉब्लम आती थी जब भी आप यूट्यूब अगरे को एंबेट करते थे तो तो अभी लेजी लोड रहेगा तो आई डोंट थेंक सो कि जाधा प्रॉब्लम आनी चाहिए और स्पीड इंप्रॉब्मेंट्स देफिनिटल यहां फिलाले बीटा में रिसेंटली वर्ट्पेस को यहां पर 5.6 पर अपग्रेट किया है 5.6.1 यह इसलिए क्योंकि पहले इसमें बग्स अब उतने बग्स नहीं है तो मैंने अभी इसको यहां पर अपडेट किया अपनी वेब बिल पास कर दिया है अब जिसमें जो भी COVID-19 के जो उन्होंने आप्स बनाए थे उसमें से जो डेटा कलेक्ट किया गया था ताकि यह पता चल सके कि COVID-19 का जो पेशेंट था वो किस-किस के टच में आया था जैसे कि आरोग्य सेतु है इंडिया में उसके जो डेटा है अब सिंगापूर के पुलिस यहां पर आक्सेस कर सकती है इस बिल के थूँ क्यों आक्सेस करेंगे क्योंकि इनके हिसाप से इसके थूप क्रिमिनल्स को पकड़ना थोड़ा और एजी हो जाएगा तो इसके दो एक्स्रीम्स है कुछ लोग कह रहे है कि यह काफी अच्छा मूव ह कुछ लोग कह रहे है कि प्राइवेसी हमारी खत्रे में आ रही है तो क्या ओपिनियन्स है आपके दू लेट मिनो इन दो कॉमेंट सेक्षिन बिलो तो यह थी इस अपते के इंपोर्टेंट डिजिटल न्यूज अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग है तो इसको थम्स कर दीजिएगा कुछ अच्छे अच्छे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीग भी और अच्छे अच्छी नीज इसी तरह से मिलती रहे और आइविल स्यों गाईज इन दे नेक्स वन गुडबाई